हेलो स्टुडेंट्स आज हम आपके नए टॉपिक हीट आफ सॉल्यूशन अर्थात विलियन की उश्मा पर चर्चा करेंगे विलियन की उश्मा जो है वो मुख्यता जब हम किसी ठोस पदार्थ के एक मोल को जल की अधिकता में गोला जाता है तो उच्सरजित अथवा अवशोशित उश्मा धोस पदार्थ की विलियन उश्मा कहलाती है जिसमें जल की अधिकता से ताथ पर यह होता है कि विलियन को और अधिक डाइल्यूट तनू करने पर उश्मा में परिवर्तन ना हो तो इस तरीके के कहने का ताथ पर यह है कि जो भी ठोस पदार्थ है उसको जब हम किसी विलियन में मिलाते हैं उसको डाइल्यूट करते हैं तो उसमें जो उश्मा निकलती है उस ठोस पदार्थ को गलाने में जैसे आप देखते हैं कि पोटेशियम क्लोराइड चूना चूने में जब हम पानी डालते हैं तो हम उस विलियन को और ज़्यादा डाइल्यूट करने का प्रयास करते हैं तो उसमें से धुआ के समान निकलता है पदार्थ तो इसका मतलब है कि वह उस विलियन की उश्मा हो भी उस हैते तो कई सारी उश्मा हैं लेकिन हम ज़ो आपके सिलेबस में सिर्फ उसी पर छड़ियंगे तो उदासिन ऑस में जब हम किसी तनूविलियन में कि सी अमल के एक ग्राम तुल्यांग को पहुँए कि ईग ग्राम तुल्यांग के करती है कि जिसमें विलियन को तनु विलियन को डायलूट सॉलीशन को हम उदासीन करने का प्यास करेंगे तो जो उश्मा उसमें सर्जित होगी वह उश्मा उदासनी करण उश्मा कहलाएगी जैसा कि हम चित्र में आपको एक एक्जामपल के तहर समझाना चाहूंगा कि फॉर आप चित्र में इसी एक्जामपल को देख रहे हैं तो जब हम इसको करते हैं तो इसमें एनेसी एल प्लस होता है और जो इसकी एनरजी होती है उदासनी करना नुश्मा वो इसकी माइनस 13.68 किलो कैलोरी निकलती है तो कहने का मतलब यह है कि जो भी एक प्रबल और एक तनु विल्यन को उदासीन कर सकते हैं तो किसी प्रबल अमल्ग को फर एक्जामपल कोई भी हम ले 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 तो किसी भी प्रबल अमल्ग को एक ग्राम तुल्यांक किसी भी प्रबल चार के साथ जब हम उदासीन करते हैं तो लगभख कोई भी विल्यन हो उसमें लगभख उसम से आयनित रहते हैं तो इस वजह से जो है इसका जो उदासीन होने का गुण है यह हमें दिखाए देता कि इसके अलावा चोटा सा एक और टॉपिक है बंधन और जा बंधन उर्जा तादपर यहीं है कि यह भी नाम से ही सीधा संबंध कि बंधन उर्जा से थात पर है कि जब बॉन्ड हम बनाते हैं तो उसमें उनकी जो बॉन्ड की सामर्थ होती है यह हम कह सकते हैं उनके जो बॉन्ड इस्टेंथ होती है वो आपस में इतनी मजबूत होती है तो उसके बॉन्ड बनने में जो उर्जा सर्जित होती है उसे हम बंधन उर्जा कहते हैं और इसी के ज बंधन वियोजन औरजा कहलाती है तो इस तरीके से बंधन औरजा क्या है और बंधन वियोजन औरजा क्या है दोनों पर हमने बात की